उत्तर प्रदेश के पूर सियम कल्यान सिंग नहीं रहे। उनके निधन के साथ भाजपा की वो कहानी भी इतिहास बन गई है जिसमें एक लोग प्रोफाइल वाला लोग लड़का उभरता है। उसका कद बर्दा जाता है। बीजेपी का संकट मोचक बनता है और देश के सबसे खास सुबे का सीम बन जाता है। ये सब कैसे हुआ इसकी कहानी बड़ी दिल्चस्प है। लेकिन इससे भी जादा मज़दार उस नेता की कहानी है जो कल्यार सिंग को मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में लेकर आता है और उन्हें पोस्टर बॉई बना देता है। ये कहानी है जन्संग के कद्दावन नेता हरिश्चन सिवास्तो की जिनका नाम लिए बिना कल्यार सिंग को याद करना उन्हें अधोरी शद्धानली देने जैसा है। मशकार मैं पल्लो जी हिंदुस्तान डिश्टल के हिंदील प्रेटफॉर्म पर हरिश्च बाबु का ही एक खास किस्सा लेकर हाजिरूं। हरिश्चन सिवास्तो की कहानी इसलिए भी अलग है क्योंकि वी इमर्जनसी के टाइम की नेता हैं। उनके पुत्र सौरब शिवास्तो वारांसी केंट विधासबाचेश से मौजूदा विधायक हैं। एक मीडिया बाच्चीत में सौरब ने पिता की इमर्जनसी वाले दौर की कहानिया सुनाई थी। बकॉल सौरब 14 सार की उम्र थी और साल था 1949। इसी समय पिता जी समाज से भी नाना जी देशमुक के संपर्ग में आ गयें। उनकी साइकल पर ही बैट कर घूमा करते थे। फिर वे संग से जुड़ गये। इसके बाद जब 21 अक्टूबर 1951 को भारती जनसंग की स्तापना हुई तो हरीश बाभू इसमें बिजुड़ गये। मन और लगन से काम किया तो कद बढ़ता गया। भारती जनसंग के पहले अधिवेशन में व्याटल विहारी वाजपई के साथ मंश पर बैठे। दिन बीते साल बदले। वक्त गुजरा फिर आता है 1975 वाला वो दौर वही साल जब कॉंग्रेस सरकार ने इमर्जंसी लगाई थी। जनसंग के कई नेताओं को गिरफ्तारी से बशना था ताकि आंदोलन जिन्दा रहे। नानाजी देश्म्क के कहने पर हरी शनसीवास्तों को भूमिगत होना था। सरकारी एजंसीयाा हाद कर तो पीछे पड़ी ही थी। लिहाजां कईत्रा की दिक्कतें दी गई परेशान किया गया घर की कुर्की कर दी गई, कई जगा चापे पड़े लेकिन सब बेकार हरीश बावू न तो सामने आए और ना ही प्रकड में असल में पुलिस और इंटेलिजेंस से बचने के लिए हरीश जन ने जो तरीका अपनाया था वो बताना मज़ेदार है इमर्जेंसी के दोरान हरीश जन नकली विक, मूच और चोड़ी कलम लगा कर रिटायर करनल डिकेसिंग बन गए थे एक बार तो पुलिस बहुत करीब तक पहुँच गई तो वह तीन दिन तक पान की गुम्टी में ही रहे दिन भर गुम्टी बन रहती थी, रात में गुम्टी का मालिक आकर खाना खिलाता था और सुबह होने से पहले बन कर चला जाता था एक बार नदी में पुल पर दोनों तरफ से पुलिस ने घेल लिया था तो हरीश जन नदी में कूदे और तैर कर निकल गए कई बार वो जब सब के सामने भी होते थे तो नंगे बदन आटा लगा कर घूमते थे इस तरह वो पकर में नहीं आए इमर्जेंसी के बाद 1977 में हुए आम चुनाव में हरीश बाबू बांसी विधान सभा सिधार नगर से विधायक बनी यूपी सरकार में खाद और रसत आपूर्ती मंत्री भी बने कल्यार सिंग हरीश चन सिवास्तों की ही खोश थे दरसल 1962 से पहले के साल में जंसंग यूपी में अपनी सियासी ताकत बढ़ा रही थी जरूरी था कि सवर्णों के लावा कुछ पिछड़े चेहरे भी पार्टी की पैचान बने इसी खोश बीन में कल्यार सिंग का नाम हरीश बाबू तक पहुँचा यूपी में अलिगर बुलेंच शहर से लेकर गोरकपुर तक लोट जाती की तादात अच्छी खासी थी कल्यार सिंग को इसका खूब लाव मिला हरीश बाबू ने उन्हें और सक्री रहने को कहा और मौका देखते ही 1962 में कल्यार सिंग अतरौली सीड से टिकट पा गए थे हालाकि सनबासट वाला चुनाओ तो कल्यार सिंग हार गए लेकिन उन्होंने सियासत की जमीन को परक लिया था अगले 30 साल उनके नाम होने वाले थे कोई शक नहीं ऐसा हुआ भी शनिवार राज जब कल्यार सिंग का निधन हुआ तो हरिश बाबु की याद बरबस ही आ गई छस साल हुए हैं जब लंबी बिमारी के बाद 17 जनवरी 2015 को उनका निधन हो चुका है राजनीती जीवन में हरिश बाबु कल्यार सिंग के गौड फादर कहे जाते हैं राजनीत किस अनोखी कहानी के साथ मैं पल्लव आपसे लेता हूँ विदा आपको हमारी कहानी कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलेंगे फिर सुनाएंगे नई दास्ता देखते रहिए जी हिंदुस्तान धन्यवाद